हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मटर पनीर की सब्ज़ी बिल्कुल शाही अंदाज में होगा इसका टेस्ट, बहुत ही बढ़िया टेस्ट वाली और बिना लहसुन प्याज का सात्विक तरीके से बनाएँगे, जो आप व्रत में खा सकते हैं या आम दिन भी खा सकते हैं। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने पनीर ले लिया है एक कटोरी और मटर ले लिया है। इसके अलावे हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो मसाले में हम बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं ले रहे हैं। एक टमाटर बड़ा सा लिए हैं, दो इंच अदरक का टुकड़ा ले लिए हैं, दो लाल मिर्ची यूज कर रहे हैं, दो लौंग डाल रहे हैं और एक बड़ी इलायची डाल रहे हैं। इसके अलावे हम गरम मसाला भी यूज करेंगे, गरम मसाले का पाउडर यूज़ करेंगे, इसे पीस के तैयार कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा ग्रेवी का टमाटर अदरक का मसाला। इसके बाद हम पनीर को थोड़ा सा भून लेंगे, हल्का सा रोस्ट कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे। तो थोड़ा सा घी डालते हैं कढ़ाई में और पनीर को ऐड करते हैं और इसे हल्का सुनहला होने तक भून लेते हैं। दोनों तरफ से उल्टा पुल्टा करके और इसे भून लेंगे। फ्लेम को आप हाई भी रख सकते हैं अगर कढ़ाई मोटा है तो, और पतला हो तो आप मीडियम पे इसे बनाइए। तो इस तरह से हम इसे उलटते पलटते हुए बना लेंगे। आप घी या तेल जो भी व्रत में खाते हो आप उसे यूज कर सकते हैं। और हम इसे घी में ही भून के निकाल रहे हैं, किसी भी चीज़ में आप बना सकते हैं इसे। तो अब इसे हम हल्का हल्का उल्टा पुल्टा करते हैं और इस तरह से भून के और निकाल लेते हैं। इससे इसका फ्लेवर और बढ़िया आ जाता है पनीर का। अब वापिस हम कढ़ाई में घी डालते हैं और थोड़ा सा जीरा और एक तेज़पत्ता डालते हैं, थोड़ा सा हींग डालते हैं। अगर आप व्रत में हींग खाते हो तो आप उस पर डालिए। अब जब हमारा जीरा ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसमें जो ग्रेवी के लिए टमाटर अदरक वगैरह पीस के तैयार किए थे उसे ऐड कर देते हैं। इसमें प्याज लहसुन नहीं डालना है, ये इसलिए सीधे हम उस टमाटर के ग्रेवी को डालेंगे और अच्छा भून के तैयार करेंगे। बिल्कुल ये ग्रेवी पक जाए, हमें इतना भूनना है, अच्छी तरह से भूनना है और इसका फ्लेवर अच्छा हो जाए इतना हमें भूनना है। अब इसी में हम मटर डाल देते हैं। दो मिनट का टाइम हमने मसाले को भूना था, उसके बाद हम मटर डाल के इसे भूनेंगे और इसमें हम टू टीस्पून मलाई डाल रहे हैं, ताज़ा मलाई जो अपने दूध का निकला हुआ होता है। इससे क्या है, ग्रेवी और भी बढ़िया बनेगा और टेस्ट और अच्छे बन जाएंगे। तो अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए और इसे भून के तैयार करेंगे। ढक के पकाएंगे, दो मिनट का टाइम देंगे इसे पकाने में। वापिस फिर इसे ढक्कन हटाएंगे, इसमें स्वादानुसार नमक डालेंगे, वापिस फिर इसे भूनेंगे और फिर ढक के पकाएंगे। इस तरह से करते हुए दो तीन स्टेप इस तरह से करेंगे और मटर को पूरी तरह से पका लेंगे इस मसाले के अंदर।
तो इस तरह से करते हुए देखिए अब हमारा ये जो तेल या घी जो भी था हमारे, वो अच्छा अलग आने लगा है, बाहर निकलने लगा है। ये मटर करीब करीब तैयार होने लगा है अच्छा भून के तैयार होने लगा, मसाला भी अच्छा भून गया है। तो इस तरह से इसे मिक्स करते हुए चलाएँगे। देखिए इस तरह का मसाला हमारा तैयार हुआ है मटर के साथ मिलके। फ्लेम को आप मीडियम और हाई इस तरह से करते हुए इसे पकाइए। अब इसमें थोड़ा सा हम हल्दी डाल रहे हैं, बहुत कम मात्रा में हल्दी डाल रहे हैं और धनिया पाउडर वन टीस्पून डाल रहे हैं और हाफ़ टी स्पून हम इसमें शक्कर डाले हैं। इससे क्या है, पूरा सब्जी का बैलेंस बहुत अच्छा आएगा, अच्छा टेस्ट बन जाता है थोड़ा सा शक्कर यूज करने से। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और वापस फिर इस मटर के साथ, इस मसाले के साथ इन चीज़ों को पकाएँगे। इसे जितना अच्छा पकाएँगे हमारी सब्जी का टेस्ट उतना बढ़िया आएगा। अब इसमें हम गरम मसाला पाउडर डाल रहे हैं वन टीस्पून। मिर्ची पाउडर हम इसमें यूज़ नहीं किए हैं, दो मिर्ची हम जो मसाले के टमाटर के अंदर डाले थे उसी के, उसी को हम बस केवल रख रहे हैं। आप अपने स्वाद के हिसाब से मिर्ची डाल सकते हैं। अब इसमें हम पानी यूज नहीं कर रहे हैं, एक कप दूध यूज कर रहे हैं। दूध से इस सब्जी का फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा, एकदम शाही सब्जी बनेगा। मलाई भी हमने डाला, दूध भी हम डाल रहे हैं और घी में इसे अच्छी तरह से पकाए हैं। अब इसमें हम पनीर ऐड कर देते हैं। पनीर ऐड करने के बाद इसे हम वापस दो से तीन मिनट पकाएंगे, लो फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा ये पनीर डालने के बाद का ग्रेवी है। अब इसे हम ढक के दो तीन मिनट का टाइम देंगे। फ्लेम को हमने लो कर दिया है, लो फ्लेम पे इसे पकाए हैं। उसके बाद फिर देखिए ढक्कन हटाए हैं, इस तरह का बिल्कुल तैयार हुआ है। थोड़ा सा हम इसे और पकाएंगे और ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा हमारा पनीर और मटर का सब्जी बिना लहसुन प्याज वाली, जो आप व्रत में बना सकते हैं और बहुत टेस्टी और यमी बन के तैयार होगा। अब इसमें हम धनिया पत्ता ऐड करते हैं और धनिया पत्ता के साथ भी इसे थोड़ा सा पकाते हैं ताकि धनिया पत्ता का जो फ्लेवर है वो भी इस सब्जी में आए, क्योंकि लहसुन प्याज अगर हम इसमें नहीं डाल रहे हैं तो इन सब चीज़ों से ही इसको अच्छा बनाना है और टेस्टी बनाना है। तो ये रहा हमारा सब्जी, बिल्कुल बन के तैयार हो गया। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब।